आइए चुनावी इतिहास जानते हैं पिपरा विधानसभा क्षेत्र का, जिसकी विधानसभा क्षेत्र संख्या है 17। आइए इसकी डेमोग्राफी समझ लेते हैं। इस विधानसभा का गठन उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ। जिला पूर्वी चंपारण, लोकसभा क्षेत्र पूर्वी चंपारण। 2011 की जनगणना के मुताबिक कुल जनसंख्या है चार लाख बानवे हजार दो सौ चौबीस, शहरी जनसंख्या नौ दशमलव चार आठ फीसदी, ग्रामीण जनसंख्या नब्बे दशमलव पाँच दो फीसदी, अनुसूचित जाति पंद्रह दशमलव आठ नौ फीसदी और अनुसूचित जनजाति शून्य दशमलव शून्य चार फीसदी। स्क्रीन पर है 2000 के चुनाव परिणाम। कुल मतदाता तब थे एक लाख तिरसठ हजार पाँच सौ बारह, कुल मतदान हुआ अट्ठावन फीसदी। जीते हुए कैंडिडेट सुरेंद्र कुमार चंद्र राजद से, वोट इन्हें मिले चौंतीस हजार चार सौ उनहत्तर यानी thirty six point seven three percent। हारे हुए कैंडिडेट कृष्ण नंदन पासवान निर्दलीय लड़े थे, वोट इन्हें मिले थे तेईस हजार सात सौ दो यानी twenty five point two six percent। जीत का अंतर दस हजार सात सौ सड़सठ यानी eleven point four seven percent. फरवरी 2005 के परिणाम, कुल मतदाता एक लाख नब्बे हजार तीन सौ तिरपन, कुल मतदान छियालीस प्रतिशत। जीते हुए कैंडिडेट कृष्ण नंदन पासवान भाजपा से, वोट इन्हें मिले सैंतीस हजार सात सौ अट्ठावन यानी forty two point seven seven percent। हारे हुए कैंडिडेट सुरेंद्र कुमार चंद्र राजद से, वोट मिले पच्चीस हजार आठ सौ पंचानवे यानी twenty nine point three three percent। जीत का अंतर ग्यारह हजार आठ सौ तिरसठ यानी thirteen point four four percent. अक्टूबर 2005 का चुनावी नतीजा स्क्रीन पर है। कुल मतदाता एक लाख छियासी हजार सात सौ संतानवे, मतदान कुल सैंतालीस फीसदी। जीते हुए कैंडिडेट कृष्ण नंदन पासवान भाजपा से, वोट इन्हें मिले तैंतालीस हजार दो सौ उनतालीस यानी forty eight point six one percent। हारे हुए कैंडिडेट सुरेंद्र कुमार चंद्र राजद से, वोट मिले बत्तीस हजार सात सौ साठ यानी thirty six point eight three percent। जीत का अंतर दस हजार चार सौ उनासी यानी eleven point seven eight percent। दो हज़ार दस का चुनावी नतीजा स्क्रीन पे है। कुल मतदाता तब थे दो लाख सैंतीस हजार सात सौ उनतालीस, कुल मतदान इक्यावन फीसदी। जीते हुए कैंडिडेट अवधेश कुशवाहा जदयू से, वोट मिले चालीस हजार निन्यानवे यानी thirty two point seven seven percent। हारे हुए सुबोध यादव राजद से, वोट मिले अट्ठाईस हजार दो सौ बारह यानी twenty three point zero six percent। जीत का अंतर ग्यारह हजार आठ सौ सतासी यानी नाइन पॉइंट सेवन वन परसेंट।
2015 का चुनावी नतीजा आपके सामने है। कुल मतदाता दो लाख अंठानवे हजार नौ सौ तिरपन, कुल मतदान सत्तावन फीसदी। जीते हुए कैंडिडेट श्याम बाबू प्रसाद भाजपा से, इन्हें वोट मिले पैंसठ हजार पाँच सौ बावन यानी 38 परसेंट। हारे हुए कृष्णचंद्र जदयू से वोट मिले इकसठ हजार छः सौ बाईस यानी thirty five point seven two percent। जीत का अंतर तीन हजार नौ सौ तीस यानी two point two eight percent। ये हमने आपको बताया पिपरा के बारे में। पिपरा विधानसभा क्षेत्र जो कि पूर्वी चंपारण में आता है। सत्ता विमर्श आपको ऐसे ही विभिन्न विधानसभा क्षेत्रों की जानकारी देता रहेगा। जुड़े रहिए सत्ता विमर्श के साथ।